आज का हमारा टॉपिक है लिविंग तिंग्स एंड नॉन लिविंग तिंग्स के लिए हम टॉपिक को स्टुडी करते हैं लिविंग एंड नॉन लिविंग तिंग्स लिविंग जानदार और बेजान चीज़ें वी आर स्रॉंडर बाइ मैनी तिंग्स हम बहुत सी चीजों में घिरे हुए हैं सम आर लिविंग तिंग्स कुछ जानदार चीज़ें हैं सम आर नॉन लिविंग तिंग्स कुछ बेजान चीज़ें हैं लुक एट इस पिक्चर बच्चो वाट इस इन इस पिक्चर येस इसमें कुछ लिविंग तिंग्स हैं कुछ नॉन लिविंग तिंग्स हैं फर्स्ट हम लिविंग तिंग्स को पॉइंट आउट करते हैं जी हाँ कौन कौन सी लिविंग तिंग्स हैं येस में वो में वाइज गर्ल्स अ डॉक कैट ट्रीज और्स अ लिविंग तिंग्स अब हम non-living things को point out करते हैं picture से bench, bananas, bat, football, rope, shoes, wick, newspaper are non-living things हमने देखा picture में कुछ living things हैं और कुछ non-living things हैं अब हम topic पे चलते हैं फस्ट हम living things को define करते हैं living things grow and change living things grow and change a chick grows into a hen a baby boy grows into a boy and a boy grows into a man एक चूजा grow करता है तो मुर्गी में बदल जाता है और एक baby boy grow करके boy बनता है और boy grow होकर man की शक्तियार कर लेता है अब ये grow हुए तो हमने देखा कि कुछ changes भी आईं तो changes क्या आती हैं? first change size change होता है living things का second change इनकी shape भी change हो जाती है ये living things grow भी करती है और इनका size और shape भी change होती है they need food, air and water they need food, air and water इनहें पुराक, हवा और पानी की भी जरूरत होती है अब देखें कि living things की needs क्या है first food, second air और third है water ये three basic needs हैं प्यारे बच्चो humans, plants and animals are living प्यारे बच्चो, अब हम examples लेते हैं humans जैसा कि man plants जैसे कि tree animals जैसे कि elephant birds, parrot, fish, fish, insects, butterfly ये सब क्या हैं? living things हैं प्यारे बच्चो अब हम non living को define करते हैं non living things do not grow and change non living things do not grow and change ये जान चीज़ें ग्रो नहीं करते हैं और change नहीं होती इन्हें पुराग, हवा और पानी की जरूरत नहीं होती छे लिए हम examples देखते हैं book, pencil, chair, table, computer and cup are non living things अच्छो याद रखने की बाद point to remember when we separate any part of living thing when we separate any part of living things it becomes non living it becomes non living when we separate any part of living things जब हम जिन्दा चीज़ का कोई हिस्सा अलग करते हैं it becomes non living ये बेजान हो जाता है तो इसकी example लेते हैं an apple on a plant an apple on a plant is a living एक पौदे पर एक सेब एक जिन्दा चीज़ है but a detached apple is non living thing लेकिन एक लग किया गया सेब एक बेजान चीज़ है बच्चो इस बात को मेशा याद रखें कि जब तक कोई हिस्सा किसी जानदार के साथ जुड़ा हुआ है तो वो जिन्दा है और जब इसको लग कर दिया जाता है तो वो बेजान हो जाता है अब हम चलते हैं एक नए एक्टिविटी की तरफ एक्टिविटी क्या है हम एक वर्ड बैंक बनाते हैं वर्ड बैंक क्या होता है प्यारे बच्चो वर्ड बैंक आपकी एक नोट बुक है जिसके टाइटल पे आप लिखो वर्ड बैंक और वर्ड बैंक में हम वो वर्ड लिखेंगे जो न्यू होंगे जो हम नए नए अलफाज सीखेंगे नए अलफाज को हम learn करेंगे वो हम इस वर्ड बैंक नोट बुक में add करते जाएंगे तुम्हारा first word है living जिन्दा जानदार things चीजें grow बढ़ती है नशो नमा पाती है बढ़ती है नशो नमा पाती है and or and or change पदलती है दे वो या उन्हे नीड जरूरत होती है food खुराक, air अवा, water पानी, all तमाम, animals जानवर, plants और दे, humans इंसान, non-living बेजान, things चीजें do not, नहीं, not का मतलब नहीं होता है, do not हम present and definite में in negative sentences में इस्तिमाल करते हैं when, जब, we, हम, separate, अलग करते हैं, any, कोई, part, हिस्सा, becomes, हो जाता है, बन जाता है detect, अलग किया गया, example, मसाब, human, humans, इंसान, तो बच्चों, अब हम activities पे चलते हैं मारी first activity है, answer these questions, the first question है, define living things, define living things, living things का define करें, living things का तारफ बताएं, living things grow and change, they need food, air and water, they need food, air and water, second question के है, give five examples of living things, give five examples of living things, जानदार चीज़ों की पांच मसाले दें, yes, man, tree, lion, arrow, fish and butterfly are living things, next question है, what are non-living things, what are non-living things, बेजान चीज़ें क्या हैं, बेजान चीज़ें क्या हैं, non-living things do not grow and change, they do not need food, air and water, name, five non-living things, पांच बेजान चीज़ों के नाम बताएं, book, table, pencil, cup and computer are non-living things, तो हमारी next activity, tick the correct answer, जी हां, हमने tick करना है, जो हमारा correct option होगा, उसको हम टिक करेंगे, which one is non-living thing, which one is non-living thing, कौन सी एक बेजान चीज़ें है, rat, parrot, computer, butterfly, जी बचो, कौन सी non-living thing है, yes, computer, तो हम computer पे tick कर देंगे, which one is non-living thing, cup, sparrow, pencil, bomb, जी बचो, कौन सी जानदार चीज़ है, yes, sparrow, तो sparrow को टिक किया, तो हमरी activity कम्प्लीट हुई, अब हम next activity चलते हैं, right living and non-living, word under each picture, हर तस्वीर के नीचे, living या non-living का लफ्स लिखो, अब हम तस्वीरें देखते हैं, जी, duck, pigeon, table, football, apple, duck is living or non-living, जी वचो, yes, duck is living, Pigeon is living or non-living, good, pigeon is living thing, table, is living or non-living, जी हां, table is a non-living, football is a living thing or non-living thing, yes, football is non-living, apple is a living or non-living, जी हां, apple is non-living, जी हां, apple is non-living, तॉपिक, complete भगा, इस टॉपक को, दीड कीजिए, revise कीजिए, और इस पर एकमांड हासिल कीजिए, प्यारे बच्चो, इस वीडियो को लाइक करें, टीडी यू टीवी सर्विसिस को सबस्क्राइब करें, और बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर करें, मिलते हैं, नेक्स्ट डे, नेक्स्ट टॉपिक के साथ, अलाहाफिस.